गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का ये लास्ट पार्ट ही होगा, समझ लो। तो साथ हो जाओ, उठा लो कलम और कागज़ और साथ साथ नोट्स लिखने के लिए तैयार हो जाओ, शांति से एक जगह बैठ जाओ। लास्ट पार्ट के अंदर अपन जो इससे लास्ट पार्ट था उस पर बात की थी अपन ने क्रिस्टल फील्ड थ्योरी पे, सी एफ टी पे। और सी एफ टी के केस में हमने ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टलीय क्षेत्र विपाटन के सिद्धांत में अपन ने की चर्चा की थी, ये कैसे इनके लिगेंड बढ़ते हैं। और आपको लास्ट टाइम बताया था कि ये जो यहाँ सी एफ टी में ऑक्टाहेड्रल के केस में जो आपके पांच समान ऊर्जा के कक्षक होते हैं, ये कैसे दो भागों में अलग-अलग बट जाते हैं, जिनको अपन टी टू जी और ई जी के नाम से जान रहे हैं। और कैसे प्रबल क्षेत्र लिगेंड होगा और दुर्बल क्षेत्र लिगेंड होगा, उसके केस में हमने प्रबल क्षेत्र कब आता है, दुर्बल क्षेत्र कब आता है, ये एक इलेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी होती है लिगेंडों की बढ़ती हुई प्रबलता के केस में। और अपन ने अष्टफलकीय संकुलों में ये विन्यास के अकॉर्डिंग इनके डी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे तो किस प्रकार का अरेंजमेंट होगा, प्रबल क्षेत्र में किस प्रकार का अरेंजमेंट होगा, दुर्बल क्षेत्र में किस प्रकार का अरेंजमेंट होगा, एंड देन उनका बोर मैग्नेटो यानी कि यहाँ पे म्यू का मान भी निकालने के लिए बताया था। और म्यू का मान निकालने के लिए फॉर्मूला अप्लाई है, म्यू बराबर आपका root N N plus two वाला। इसमें एन आपको बताया गया है अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो ज़्यादा टाइम ख़राब न करते हुए आज अपन सीधा बात करना चाहते हैं, आपको सीधा रुख कराते हैं चतुष्फल के संकुल में क्रिस्टलीय क्षेत्र विपाटन के केस में। ठीक है गाइज, अब चतुष्फल के संकुल में टी टू जी स्तर के जो कक्षक हैं, सॉरी ध्यान देना यहाँ पे ये टी टू जी नहीं आएगा, यहाँ ओनली आप टी टी का ही प्रयोग करें, टी टू ही बोलें। क्या बोलें? टी टू ही बोलें। ये जी हटाई देना भले ही से आप, ये यहाँ जीरेट वाली व्यवस्था होती नहीं है। यूँ समझे आप चतुष्फल के संकुल में टी टू स्तर के कक्षक लिगेंडों से अधिक प्रतिकर्षित होते हैं, अतः इनकी ऊर्जा ईजी स्तर से भी अधिक होती है। तो, तो जिनकी ऊर्जा, जिनकी ऊर्जा अधिक होगी, ये यहाँ भी ई बोलें आप, ईजी ना बोलें, ठीक है। तो ई स्तर से अधिक होती है। देखो अपन जानते हैं चतुष्फल के कोई भी कॉम्प्लेक्स कब बनता है, जब उसमें दुर्बल क्षेत्र लिगेंड उत्पन्न होता है, यानी कि उसके जो लिगेंड हैं वो कक्षकों का मतलब कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों का युग्मन नहीं करा पाता है। जैसे आपने N I C L four के केस में एक एग्जाम्पल देखा था, वहाँ हमने बताया था कि वो एस पी थ्री है, एस पी थ्री है तो उसकी ज्योमेट्री कैसी बन रही थी, उसकी चतुष्फल के बन रही थी। तो चतुष्फल, चतुष्फल के से पता चलता है कि उनके जो चतुष्फल के लिगेंड है उनकी ऊर्जाएं, ऊर्जाएं क्या होंगी, चतुष्फल के केस में जो टी टू स्तर का लिगेंड कक्षक है उनकी ज़्यादा होती है और ई की कम होती है, इसलिए ई वाले नीचे आ गए और T two, T, T, T two वाले ऊपर चले गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर इनके केस में ये लिगेंडों का एक यहाँ जो इनकी व्यवस्था होती है वो इस प्रकार से, बस सीधा केस में आप यूँ समझो उल्टा हो गया है ना। ये यहाँ पे डेल्टा टी यूज हो रहा है, वहाँ पे डेल्टा ओ यूज हो रहा था। ये डेल्टा टी का मतलब है टेट्राहेड्रल और वहाँ ओ का मतलब था ऑक्टाहेड्रल, ठीक है।
ये इनकी वैल्यू है। अब इनके फॉर्मूले भी बताएंगे कि इनकी वैल्यू अगर निकालनी जरूरत पड़े तो कैसे पड़ती है। वैसे आर बी एस सी में इतना ही ज़्यादा डीपली जाएगा भी नहीं, ठीक है। तो रीज़न क्या था ये, क्योंकि इनमें दुर्बल क्षेत्र लिगेंड होता है। बस ऑक्टाहेड्रल से इसको उल्टा बना दो, लेकिन वहाँ T to ji E जी बोल रहे थे, यहाँ सिर्फ ई और टी टू ही बोलेंगे, है ना। ये गलत लिख गया, आप मत लिखना इस चीज़ को, ठीक है। ये देखो दोनों के केस में क्रिस्टल क्षेत्र, क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण यानी कि सी एफ सी की फुल फॉर्म है क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी, ठीक है। अब ये दो फॉर्मूले बने अपने पास, ये एक बना है सी एफ एस सी अष्टफलके के केस में और एक बना है चतुष्फल के केस में। ध्यान देना यहाँ जो ये चतुष्फल के केस में जो बन रहे हैं ना, ये, ये जी जी ये हटा देना चाहो तो। दूसरी बात, यहाँ जो ये एन है, ये फोर एन सिक्स एन, ये सिक्स एन, ये फोर एन, ये जो एन है, एन आपको पता है क्या है, एन है अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। एन को क्या बोलेंगे यहाँ पे, एन है आपका अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कि आपके two T, T two G में कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, ई जी में कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, उसके अकॉर्डिंग अपने को यहाँ से सी एफ एस सी निकालनी है, ठीक है गाइज। तो ये था अपना चतुष्फल के केस में। चाहो तो आप चतुष्फल के केस में वो जो अपन ने बनाया था ना इंडेक्स टेबल, वो भी बना सकते हो, बट ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी अष्टफलके की होती है, ठीक है। तो अपन अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं इसका। हाँ ये देखो, ये वाला टॉपिक कौन सा, संकुल के रंग, संकुल के रंग वाला टॉपिक बड़ा अच्छा टॉपिक है संकुल के रंग के केस में। लेकिन इसके अलावा ही मैं आपको ये थोड़ा डीपली लर्न करने के केस में, लर्न करने के केस में हम आपको यहाँ पर भी एक सुपर ट्रिक देंगे, उसी को याद करना है आपको। लेकिन इससे पहले ये बात आप जरूर ध्यान दो कि संकुल उस रंग का दिखता है जो कि उसके अवशोषित किए गए रंग का पूरक होता है, है ना, ये बात जरूर ध्यान दें। और क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार जो कलर होते हैं वो संकुल में डी डी, डी डी संक्रमण प्रदर्शित करते हैं, यानी कि ये इसी कारण रंगीन होते हैं। और ये निम्न से उच्च ऊर्जा में इलेक्ट्रॉन चला जाता है, निम्न से उच्च ऊर्जा में इलेक्ट्रॉन चला जाता है। जैसे कि टी टू जी ऊर्जा स्तर से ई जी में चला गया, ई आपका चतुष्फलके में ई से टी टू में चला गया। इस प्रकार से डी डी ट्रांजिशन कहते हैं इसको। ये जो अपन ने, अ, बांट दिया ना डी को दो भागों में, टी टू जी और ई जी, तो यहीं से आपका एक इलेक्ट्रॉन वहाँ जा रहा है। ये, ये जो जंपिंग है इलेक्ट्रॉनों का, उसी के केस में यहाँ पर कलर प्रदर्शित करते हैं। और कलर के केस में ध्यान दो, आपको पहले बता रखा है मोटी के केस से शुरू से कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे तो ही कलर प्रदर्शित करता है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे तो ही चुंबकीय गुण प्रदर्शित करता है। ये सब इन्हीं का केस है, है ना, ठीक है। तो इसके केस में आपको सुपर ट्रिक बताएंगे, आप चिंता मत करो इसके केस में, बस इस, इस, इस बात को आप तो ये देखो, इसके केस में हम आपके लिए लेके आए हैं एक सर्कल जिसमें छः कलर हैं, ठीक है। जैसे कि ये दिख रहे होंगे आपको नाम हिंदी इंग्लिश दोनों में, आपको मेरे से ज़्यादा आती है इस मामले में, आपको पता है।
कलर के मामले में आप सब मेरे से ज़्यादा जानते हो। बैंगनी, नारंगी, लाल, पीला, नीला, हरा, इनका आमने सामने इनका कलर भी लिख रखा है, देखो ये है ना, और देख लो इतना सा, ठीक है। अब देखो किसके सामने कौन सा कलर है, किसके सामने कौन सा कलर है। अब इस ट्रिक को कैसे याद करेंगे, ये, ये देख लिया, ये सर्कल बना है जो, ये सर्कल अब देखना कैसे काम करेगा। नारंगी के सामने नीला, नी, नीले के सामने नारंगी, यानी कि यहाँ उत्सर्जन और अवशोषित। देखो ये एक इंडक्शन बनेगी अपने पास, क्या बनेगी, इंडेक्स बनेगी। कौन सी, कि अवशोषित रंग और उत्सर्जित रंग, कौन अवशोषित होता है, कब कौन सा उत्सर्जित होता है, यानी कि कौन सा कलर अवशोषित करने पर आ, कौन सा कलर उत्सर्जित होता है। इसके केस में जैसे कि आपको वो चार्ट दिख रहा है, वो यहाँ दिख रहा है, ठीक है। जैसे कि वो इंडेक्स था ना, वो नारंगी के सामने नीला, नीला के सामने नारंगी, नारंगी हरा, लाल हरा, हरा लाल, बैंगनी के सामने पीला, पीला के सामने बैंगनी। अब देखो इसको कैसे टर्न करना है, ये इतना लाल बैंगनी पीला लाल बैंगनी पीला ऐसे करते रहेंगे अपन। अब देखो जो इसकी जो इसकी जो ट्रिक थी वो ट्रिक आपको लर्न करनी है कि इसकी ट्रिक कौन सी थी। इसके केस में बहुत बढ़िया ट्रिक थी, वो ट्रिक आपको लर्न करनी है, वो ट्रिक हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो इस बात को आप कौन सी ट्रिक से याद कर सकते हो, देखो मैं इसके केस में आपको एक ट्रिक बताना चाहता हूँ कि इसको आप कैसे लर्न कर सकते हो। ओ बामा, ओ बामा राग आरजी प्यारी पी वाई। देखो ये जो छह वर्ड हैं उनको कैसे बोलना है। ओबामा की राग प्यारी है, ओबामा की राग प्यारी, आप इसको हिंदी में लिख लेना एक बार। ओ यानी कि आपका ऑरेंज है, ओ यानी ऑरेंज, बी यानी ब्लू, आर यानी रेड, जी यानी ग्रीन, पी यानी आपका पर्पल और वाई यानी येलो, है ना। आप इसको लिख सकते हो ओबामा, ओबामा की राग प्यारी है, ओबामा की राग प्यारी है, ठीक है। तो ओबामा ओ बी, यहाँ से क्या लेना है, ओनली फॉर ओ बी। राग से क्या लेना है, राग से लेना आपको आर जी और प्यारी से लेना आपको पी वाई, ठीक है। तो ऑरेंज का जो कलर है वो ब्लू, ब्लू का ऑरेंज, ये आपस में उल्टे हैं, ठीक है। ऑरेंज के केस में ब्लू, ब्लू के केस में ऑरेंज, रेड के केस में ग्रीन, ग्रीन के केस में रेड, पर्पल के केस में येलो, येलो के केस में पर्पल। तो ये, ये ट्रिक आप नोट कर लो इसको भैया, ओबामा की राग प्यारी, आई रिपीट, ओबामा की राग प्यारी और O B P O B R G P Y, ये जो छह वर्ड हैं आप अब इसको किस में सजा सकते हो, आप इस टेबल से समझ सकते हो। जैसे मैंने अभी बताया ओबामा की राग प्यारी, ठीक है। तो ओ मैंने कहाँ बताया, ऑरेंज के केस में, ठीक है। तो बी कहाँ आ रहा है, ब्लू।
ठीक है। और फिर मैंने क्या बताया, राग, आर, आर से कहाँ आ रहा है, जी, रेड। फिर क्या बताया, प्यारी, पर्पल से क्या आ रहा है, येलो, ठीक है। ऐसे उल्टा होता है, जैसे आप इस टेबल में समझ सकते हो, यहाँ पर भी देखो ये भी उल्टा है, यहाँ भी आप समझ सकते हो ओबामा की राग प्यारी, यहाँ पर भी आप ऑरेंज है, ऑरेंज के केस में लाल और लाल के केस में ऑरेंज, ऐसे ही आप लाल के केस में हरा और हरा के केस में लाल, बैंगनी के केस में पीला, पीला के केस में बैंगनी। ये देखो ओ बा मा की राग आर जी प्यारी पी वाई, ये वर्ड यहाँ सेट करने आपको ओबामा की राग प्यारी। तो इसके केस में आपको ये संकुलों के रंग याद हो जाएंगे और रंग के लिए जिम्मेदार कौन होता है, डी डी संक्रमण। और आपको पता है ऐसा क्यों होता है, चतुष्फल, ये, ये चाहे चतुष्फल के अष्टफल के कोई सा भी हो, ये इस प्रकार की हरकतें करते हैं। अब इसके केस में हम आपको और भी इस चैप्टर के कुछ ऐसे अजीबो गरीबो सवाल हैं जो बताना चाहते हैं, जो शायद आपको उस टाइम नहीं कराए गए थे। ध्यान दो एक चीज़ आपको केस में फिर से रिपीट करा देते हैं। जैसे आप किसी भी संकुल में ध्यान दो, एक इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन का फंडा बहुत ज़रूरी हो गया। मेरे को नोटिस आ रहा है कि इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन में कई बच्चे कंफ्यूज से हो रहे हैं। जैसे ये कोई एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल में आपका C U N S three four और प्लस टू है, tetra amine copper second ion का जो एग्जाम्पल है, इसके अंदर आपको मैं बता दूं कि एन एस थ्री एक प्रबल क्षेत्र लिगेंड है, इतनी बात ध्यान दो। यहाँ कॉपर का एटॉमिक नंबर 29 होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपके सामने फील कर रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको पता है कि हम जो इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन लिखते थे वो आर्गन को लिखकर फिर फोर एस लिखते थे, ठीक है, राइट लिखते हैं। लेकिन यहाँ थ्री डी आंतरिक कोष है, इसलिए यहाँ थ्री को पहले लिख रहे हैं, डी को पहले लिख रहे हैं, फिर फोर एस लिख रहे हैं, फिर फोर पी लिख रहे हैं। अब जो पी कहाँ है, पी है नहीं तो खाली है, हम कौन से इसमें इलेक्ट्रॉन भर दिए बच्चों, ठीक है। तो अब क्या करना है फिर इसको, आपने इलेक्ट्रॉन भरे, आपको पता है थ्री डी में टेन इलेक्ट्रॉन होते हैं और फोर एस में वन इलेक्ट्रॉन होता है। इस बात आप, इस बात को आप भली भांति जानते हो। कॉपर का इलेक्ट्रॉन जो सामान्य इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है वो थ्री डी टेन और फोर एस वन होता है, हमने भी वैसे ही किया है। बट अब देखो कॉपर प्लस टू की बात कर रहे हैं, इसकी कॉपर प्लस टू में क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इस डी से जाएगा। तो डी में कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, नौ इलेक्ट्रॉन बचेंगे। डी में कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, नौ इलेक्ट्रॉन बचेंगे। बट यहाँ पे डी में नौ इलेक्ट्रॉन बचेंगे, लेकिन एन एस थ्री से ये कोऑर्डिनेट करने के लिए इसके जो मैंने कहा कि एन एस थ्री एक प्रबल क्षेत्र लिगेंड है, तो अब ये देखो नो लिगेंड अगर अपन यहाँ पे भरें तो फिर ये आंतरिक कक्षक खाली तो नहीं हुआ, क्योंकि नौ में अपन पेयरिंग भी कराते हैं तो चार कक्षक पूरे भरे हुए हैं, पांचवें कक्षक में एक इलेक्ट्रॉन है, बट मैं बोल रहा हूँ ऐसा होता नहीं है यहाँ पे, तो फिर होता कैसा है? अगर ऐसा नहीं होता तो फिर कैसा होता है? ध्यान दो इस बात को। यहाँ से ये आप पहली बार देख रहे हो, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन गया है पी में, किसका? डी का। थ्री डी का इलेक्ट्रॉन पी में चला गया और यहाँ एन एच थ्री ने थ्री डी पे, थ्री डी पे मूंग डलने के लिए एक कक्षा खाली करा दिया, एक कक्षा खाली करा दिया बच्चों। इस बात को थोड़ा विशेष ध्यान दो। आप सोचो इलेक्ट्रॉन कहाँ गया, ये डी का एक इलेक्ट्रॉन, डी का एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हुआ है। अब ये पूरा कक्षा खाली, एक एस पहले खाली था, पी के दो कक्षक तो खाली हैं ही, इसलिए, इसलिए हाइब्रिड ऑर्बिटल जो है, संकरित कक्षक हैं, वो अब अपने पास कौन-कौन हो गए, एक डी हो गया, एक एस हो गया और दो पी हो गया। इसलिए इसको हम D S P two hybrid चार ऑर्बिटल तैयार हो गए हमारे पास, चार ऑर्बिटल तैयार हो गए। ठीक है, अब जब ये, जब ये कॉम्प्लेक्स निर्माण करने चला C U N S three का होल फोर और प्लस टू, उस दिन, उस दिन क्या मिला इसको, उस दिन इसके सामने ये, ये आठ इलेक्ट्रॉन यहाँ हैं और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है। तो जो एन एस थ्री जो लिगेंड है, जो एन एस थ्री लिगेंड है वो आसानी से इसके चार कक्षक में, एक डी में, एक एस में और दो पी में चारों कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाकर समन्वय संख्या चार तैयार कर देगा और संकरण हो जाएगा आपका कौन सा, D S P two. D S P two का करेक्टर आप भली भांति जानते हो, जिसका करेक्टर डी एस पी टू होता है उसके, उसके सामने कौन कौन सी नौबत आती है, उसने चार युग्म इलेक्ट्रॉन युग्म बना लिए हैं, संकरण डी एस पी टू होगा। चुंबकीय गुण, चुंबकीय गुण अनुचुंबकीय होगा बिकॉज एक इलेक्ट्रॉन अनपेड है, यानी कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण क्या होगा, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण क्या होता है, अनुचुंबकीय गुण यानी कि पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करेगा। आकृति वर्ग समतलीय और आंतरिक संकुल होगा, कौन सा होगा, आंतरिक संकुल होगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अब ध्यान दो फिर इधर से इसकी जो स्ट्रक्चर है वो जैसे आपने N I C L, N I C N four के केस में भी आपने ऐसा बनाया था, तो ये इसकी वर्ग समतलीय ज्योमेट्री है। क्या है इसकी वर्ग समतलीय इसकी ज्योमेट्री है, इसकी आकृति है, इसको स्क्वायर प्ले, प्लेनर बोलेंगे। एक और चीज़ है जो इस चैप्टर में नहीं है, एक और चीज़ है जो इस चैप्टर में नहीं है। ऐसी ऐसी जानकारी मैं इसलिए देता हूँ कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप जो लोग हो ना, वो आप नीट, आई आई टी जैम इस टाइप के बंदे हो, आप कंपटीशन फाइट करने वाले टैलेंटेड बंदे हो, इसलिए आपको मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं छुड़ाना चाहता, चाहे वो ब्लैक बोर्ड हो, चाहे ये यहाँ आपके पास सोशल मीडिया के थ्रू हो। मैं अभी भी आपको वो सारी चीज़ें देना चाहता हूँ जो आपको मैं क्लास में देना चाहता था। ठीक है, अभी देखो आपके बुक में एक टॉपिक नहीं है, ठीक है, लेकिन ये नीट, नेट में, नीट में खूब क्वेश्चन पूछते हैं इसके केस में, ठीक है। कौन सा टॉपिक नहीं है? प्रभावी परमाणु क्रमांक, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर वाला आपके सामने एक क्वेश्चन नहीं है, और इससे क्वेश्चन आते हैं। अपने टेस्ट में भी इसका क्वेश्चन सेट किया गया है, इसके एग्जाम्पल का क्वेश्चन सेट किया गया है। आपकी जो टेस्ट होगा कल उसमें भी ऐसा क्वेश्चन एक ज़रूर आएगा, ठीक है। इसलिए मैं नहीं चाहता था कि आप फिर बोलोगे सर ये आपने पढ़ाया नहीं, ये तो सी बी एस ई में चलता है, चलता नहीं, ये आपको पता है आपको, ठीक है, अपन ऐसी कोई चीज़ नहीं छुड़ाते हैं। तो प्रभावी परमाणु क्रमांक क्या चीज़ है, पहली बात, इसे सिडविक, ये जो सिडविक ने दिया था इसके केस में, प्रभावी परमाणु के केस में ऐसा ये, ये पागल था इसके बारे में जानकारी देने वाला, और इसने कितनी अच्छी जानकारी दी, इस बात को आप ज़रूर गौर से सुनिएगा। जैसे अपन कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के अंदर अपना जो केंद्रीय परमाणु होता है, जो मेटल होता है, ठीक है, अब उसकी अपने को ऑक्सीकरण अवस्था निकालनी होती है, निकाल लेते हैं। फिर हम देख लेते हैं कि ऑक्सीकरण अवस्था निकालने के बाद इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने बचे, फिर ये कितने उपसहसंयोजक बंध बना रहा है। और उस देखो इसका फंडा क्या है, जिस भी संकुल में, जिस भी संकुल में अपने को ई ए एन देखना है, उसके केंद्रीय परमाणु में अगले, अगले अक्रिय गैस का विन्यास देखना होता है। ये ढंग से नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस बात का ध्यान देना। ये नहीं मिलेगी आपकी बुक में, आपकी बुक में नहीं मिलेगी ये चीज़, और क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो उसके केंद्रीय परमाणु में अगले अक्रिय गैस का विन्यास देखना होता है। अब वो कैसे देखना होता है, और जैसा कि अक्रिय गैस विन्यास पूर्ण होता है वह अधिक स्थायी होता है। जिसका अक्रिय विन्यास पूर्ण होता है, नोबल गैसेज में जिसका मिल जाता है वो मैंने कहा कि अधिक स्थायी होता है। अब देखो ये सब जो अपन ई ए एन देखते हैं ना, ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में स्टेबिलिटी के केस में ही देखा जाता है। तो स्टेबिलिटी के केस में इसको कैसे देख पा रहे हैं अपन, देखो मैंने लिए आपके लिए एग्जाम्पल लेके आया हूँ, वही अपना जीवता जागता एग्जाम्पल, इकलौता एग्जाम्पल। पहले देखो इसके लिए एक फॉर्मूला ध्यान दो, ई ए एन के निकालने के लिए फॉर्मूला आता है केंद्रीय धातु परमाणु का परमाणु क्रमांक minus O S oxidation state minus उसकी ऑक्सीकरण अवस्था, किसकी, केंद्रीय परमाणु की, फिर प्लस, फिर two into C N coordination number, two into coordination number. अब टू क्यों लिया है और कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है? कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब है कि आपका, अ, उस केंद्रीय परमाणु से कितने लिगेंड जुड़े हुए हैं, मतलब कितने कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बने हुए हैं। तो जैसे कि एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड आपके केंद्रीय परमाणु को दो इलेक्ट्रॉन देने की फीलिंग रखता है, या ऐसे समझ लो दो इलेक्ट्रॉन देता है, इसलिए हम एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड को दो से गुणा कर रहे हैं। ये दो क्या है? ये दो है उस एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इसलिए हमने इसको गुणा किया है दो से। अब जैसे कोई चार कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना रहा है तो उसको चार को दो से गुणा कर देंगे, यानी कि आठ इलेक्ट्रॉन तो लिगेंड ने केंद्रीय परमाणु को दे दिए, तो वो भी तो केंद्रीय परमाणु को ही, क्योंकि हम केंद्रीय परमाणु को इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो ये भी तो काउंट होंगे ना।
ये काउंट होंगे नहीं होंगे? होंगे। तो ये हमने क्या कि कोऑर्डिनेशन नंबर से दो को गुणा कर देंगे और वो भी जोड़ देंगे, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन भी किसके हो गए अब, केंद्रीय परमाणु के हो गए, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बना। फॉर्मूला अब, अब अपने केंद्रीय परमाणु के इलेक्ट्रॉन जितने होते हैं उतने ठीक है, उसकी ऑक्सीकरण अवस्था को माइनस कर दिया। उसकी ऑक्सीकरण अवस्था जैसे कि प्लस टू है, इसका मतलब उसमें दो इलेक्ट्रॉन नहीं है, यानी कि हमको कम करना पड़ेगा। और जैसे प्लस थ्री है तो उसमें से तीन घटाएंगे, जैसे कोबाल्ट का सत्ताईस इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है, ठीक है, और अगर प्लस तीन है तो हमको तीन घटाना पड़ेगा। छोड़ो आप झंझट को, बात खत्म करो, फोकस करो किसके ऊपर, एग्जाम्पल के ऊपर। जैसे आपने फॉर्मूला देखा, देखा, देखा ना, हाँ देखा, तो फॉर्मूले को ध्यान में रखते हुए हम एक चीज़ ध्यान देते हैं। जैसे ये आपका पास एक एग्जाम्पल है, जीता जागता एग्जाम्पल हर चीज़ में हम यही लेते हैं, ये तो रटी गया होगा। के फोर एफ सी एन सिक्स, यहाँ आपको पता है कि आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू निकाल ली आपने, भली भांति से पहचान गए हो कि ये प्लस टू है, ठीक है, यस, एक वेरी गुड। अब ध्यान दो आप इधर, ई ए एन कैसे निकालेंगे इसका। जैसे मैंने कहा केंद्रीय धातु परमाणु का परमाणु क्रमांक कितना है, ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस है, ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है, plus two, minus plus two, फिर आप फॉर्मूले के अकॉर्डिंग प्लस लगा दिया, फिर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग टू लगा दिया, फिर फॉर्मूले के according C N, C N कितना है, सी एन है छः, क्यों, क्योंकि केंद्रीय परमाणु से कितने कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बन रहे हैं, छः, क्योंकि सी एन एकदम तो लिगेंड और संख्या में छः, तो केंद्रीय परमाणु से कितने बन गए, छः बन गए, कितने बन गए, छः। तो क्या हो गया, यहाँ दो इंटू छः यानी कि बारह यहाँ से मिल गए, दो इंटू छः बारह ये हो गए, और छब्बीस माइनस दो चौबीस ये हो गए, चौबीस और बारह छत्तीस, छत्तीस कुछ तो है, छत्तीस कुछ तो है, छत्तीस है, छत्तीस है। जैसे कि अभी बताया कि अगले अक्रिय गैस का कोई ना कोई तत्व, क्रिप्टन, क्रिप्टन जो है उसका भी एटॉमिक नंबर छत्तीस ही होता है। और अभी जो मैंने आपको बात बताई कि जिस कॉम्प्लेक्स में केंद्रीय परमाणु का एटॉमिक नंबर यानी कि उसका जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो अगले अक्रिय गैस विन्यास के समान पाई जाती है, तो वह संकुल यौगिक सर्वाधिक स्थायी होता है, गजब का स्थायी होता है, बहुत ज़्यादा स्थायी होता है। जैसे ये मैंने यहाँ पे लिख रखा था कि जो अगले अक्रिय गैस यानी कि क्रिप्टन के समान है, और क्रिप्टन का भी यहाँ 36 एटॉमिक नंबर होता है, इसीलिए ऐसे संकुल यौगिक अधिक स्थायी होते हैं। तो आप भी ऐसे दो चार एग्जाम्पल और करें अपनी नोटबुक में अपनी आत्मा की शांति के लिए, तब पता चलेगा आपको कि सर ऐसा ऐसा क्यों कहते हैं, कि सर कोबाल्ट प्लस थ्री के एग्जाम्पल ही ज़्यादा क्यों देते हैं, क्यों कोबाल्ट प्लस थ्री के एग्जाम्पल नहीं देते या क्यों कोबाल्ट प्लस टू के एग्जाम्पल नहीं देते। मैंने ज़्यादातर कोबाल्ट प्लस थ्री के एग्जाम्पल दिए हैं और आप इस बात को इसी चीज़ से समझ सकते हो कि कोबाल्ट प्लस थ्री के केस में मैं क्यों कहता हूँ कि ये ज़्यादा स्थायी है। अब आप समझ जाओगे, क्योंकि कोबाल्ट प्लस थ्री का जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, कोबाल्ट प्लस थ्री का जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है वही थर्टी सिक्स देगा, और आपका जो प्लस टू वाला है वो नहीं देगा, है ना। तो धीरे धीरे ये बात समझ में आएगी। तो इस बात को भी नोट डाउन करें बहुत अच्छे से। अब इस चैप्टर का जो लास्ट पार्ट है कुछ और देखते हैं इस चैप्टर। तो इस चैप्टर में हमारे पास उपसहसंयोजक यौगिकों का स्थायित्व यानी कि स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। देखो स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जैसे ये फॉर्मूला आपके लिए कोई बड़ी बड़ी बात नहीं है, अभी आप थोड़े दिन पहले पढ़ के आए हो इक्विलिब्रियम के केस में, ये एम है मेटल है और ये एल है लिगेंड है, और ये इससे पहले जो एन लगा हुआ था वो लिगेंडों की संख्या है, वो मेटल का चार्ज है, लिगेंड का चार्ज है। तो यहाँ पे ये क्या बन गया, द्रव्यानुपातिक क्रिया नियम के according M L N, M L N का मतलब मेटल, लिगेंड और एन का मतलब संख्या, और ये इनके चार्ज है ऊपर, ठीक है। जैसे अपन ने इन दोनों को मान लिया है। ये के एस है यहाँ पे स्टेबिलिटी, संकुल के केस में स्टेबिलिटी स्थिरांक है, ठीक है। और आप अपन जानते हैं किसको क्या कर देते हैं अपन, प्रोडक्ट को हमेशा अपन ऊपर लेते हैं और रिएक्टेंट को नीचे लेते हैं, जैसे कि अपन ने द्रव्यानुपातिक क्रिया के नियम के अकॉर्डिंग लेते हैं। गुलबर्ग आगे याद आ जाता है अपने को, तो ये अपन ने लिख दिया ऐसे किसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और के एस क्या है, के एस का मान स्थायित्व पर निर्भर करता है, है ना। तो ये फॉर्मूला था, इसके केस में कोई ज़्यादा बड़ी वाली बात नहीं है। लेकिन ध्यान दो इसके केस में कुछ एक पॉइंट उठाए अपन ने, केंद्रीय धातु आयन की प्रकृति। केंद्रीय धातु आयन की प्रकृति, अगर समान आवेश पर त्रिज्या में कमी आती है, समान आवेश पर त्रिज्या में कमी आती है, ये अपने को कमी खल रही है डी ब्लॉक की, क्योंकि डी ब्लॉक चैप्टर अपना नहीं हुआ था, डी एफ, तो अपन डी एफ ब्लॉक ही करेंगे जल्दी से स्टार्ट। तो copper plus two, nickel plus two, cobalt plus two, F E plus two और एम एन प्लस टू, और सबसे कम आकार किसका आया, एम एन प्लस टू का। ऐसा क्यों? क्योंकि एम एन प्लस टू में सबसे ज़्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, इसमें पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, इसमें चार ही हैं, इसमें, इसमें कितने हैं? तीन ही हैं, इसमें कितने हैं, इसमें कितने मिलेंगे, दो ही मिलेंगे, इसमें कितने मिलेंगे, एक ही मिलेगा। अब सर आप कैसे बता दिए कि इनमें ऐसे ऐसे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिलेंगे? अब ये बात आपको धीरे धीरे समझ में आएगी। अब जैसे इलेक्ट्रॉन निकालना है, है ना, ये डी ब्लॉक का फंडा है, थोड़ा सा मैं समझा दूंगा आपको, डाउट क्लास में आप अगर समस्या हो तो पूछ लेना कि कैसे इनके अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मैंने बता दिए, ठीक है। तो जिसमें जितने ज़्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं उसका आकार उतना ही कम होता है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन युग्मन होने से परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाता है, आपको पता है, ऐसा थोड़ा बहुत मेरा बताया हुआ है, ठीक है। तो ये फंडा था। उसके बाद लिगेंड की प्रकृति, देखो ज़्यादा क्षारीय लिगेंड, लिगेंड की प्रकृति के केस में है, ज़्यादा क्षारीय लिगेंड इलेक्ट्रॉन युग्म देने की प्रवृत्ति से स्थायी यौगिक बनाता है, कोई शक नहीं है इसके अंदर।
सेकंड, किलेटीकरण। किलेटीकरण आपको अलग से करा रखा है, पूरा टॉपिक ज़्यादा फोकस करने की जरूरत ही नहीं है यहाँ पे कि एकदंतुक से बने यौगिकों की तुलना में किलेटीकारी लिगेंड से बने संकुल यौगिकों का स्थायित्व अधिक होता है। ये आपको किलेट लिगेंड का एग्जाम्पल देके अच्छे से समझाया गया है शुरू वाले वीडियो के अंदर ही, एक दो वीडियो के अंदर ही। फिर आता है उपसहसंयोजक यौगिकों का महत्व, ये बड़ा पार्ट है, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, पक्का क्वेश्चन बनेगा। आप सोच रहे हो चैप्टर खत्म हो गया, बट यहाँ से भी क्वेश्चन मैंने बना दिया है। सोच लो मैं कितना मतलब क्वेश्चन कहाँ से उठा सकता हूँ, आप सोच भी सकते हो अब इसके केस में, देख ध्यान देना, यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनेगा, ध्यान देना इस बात को, ठीक है। तो ये जो आपका उपसहसंयोजक यौगिकों का महत्व है, गुणात्मक विश्लेषण, ये अपन गुणात्मक विश्लेषण छठे चैप्टर में भी अच्छे से पढ़ेंगे कि इनको कैसे क्या बनाया जाता है, कैसे धातु का निष्कर्षण किया जाता है, कैसे किसको हटाया जाता है। तो ये ऐसे एक एग्जाम्पल था ए जी सी एल का N H four C L के साथ, तो ये बना कैसे लिगेंड, उसके केस में एग्जाम्पल था, ये भी पूछा जाता है। धातुओं में निष्कर्षण, धातुओं में निष्कर्षण ये अपना चैप्टर है, जैसे कि ये सिल्वर सल्फाइड है, इसको सोडियम साइनाइड के साथ यौगिक बनाया अपन ने, ठीक है, ये सोडियम सल्फाइड निकाल दिया गया यहाँ से। फिर सोडियम ये जो अपना यौगिक बना है इसके साथ जिंक की रिएक्शन कराई और जिंक का कॉम्प्लेक्स बन गया, इसने एजी निकाल दी, यानी कि यहाँ सिल्वर यानी कि चांदी मिलने का, सिल्वर को प्राप्त करने का एक अपना मतलब यूँ कह सकते हैं अपन चांदी को शुद्धिकरण करने का मेथड भी है, इसीलिए तो इसको अपन धातुओं के निष्कर्षण के केस में इस चीज़ को मान रहे हैं, है ना, और ऐसा माना जाता है, हमारी धारणा है, ठीक है। फिर आपका जैव प्रणाली में, जैव प्रणाली में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इसका। रक्त का लाल रंग जो वर्णक होता है एच बी हीमोग्लोबिन, और उसका केंद्रीय परमाणु जो होता है वो आयरन होता है, इस बात का ध्यान रखना। पूछ लिया जाता है हीमोग्लोबिन भी एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है और उसका केंद्रीय परमाणु कौन है, आयरन है, लोहा एफ ई है, ठीक है। ऐसे ही क्लोरोफिल, क्लोरोफिल भी जो पेड़ पौधों में पाया जाता है, बायो वाले बच्चे भी जानते हैं इसको, क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर भी बहुत अच्छी बड़ी होती है, हीमोग्लोबिन की काफ़ी अच्छी जटिल सी स्ट्रक्चर है। तो इसका भी केंद्रीय परमाणु आपका मैग्नीशियम है, एम जी प्लस टू इसका केंद्रीय परमाणु है क्लोरोफिल का, ठीक है। ऐसे ही विटामिन बी ट्वेल्व का कोबाल्ट केंद्रीय परमाणु है। ऐसे ही कैंसर के उपचार में देखो ये P T N S two, ये इसका एक कंपाउंड काम आता है, सिस कंपाउंड इसका बहुत अच्छे से काम आता है कैंसर के उपचार में, ध्यान देना, क्वेश्चन बनता है यहाँ से भी। ब्रिटिश एंटुलोसाइट ये एक कॉम्प्लेक्स का नाम है, ये, ये क्या करता है, ये करता है आपका ए एस यानी कि arsenic, mercury, antimony, lead, cadmium के विष पॉइजन को के इलाज में प्रयुक्त करने के काम आता है। यानी कि अगर इनसे अगर कोई पॉइजन हो गया, टॉक्सिक खा लिया वालिया, तो इस ब्रिटिश एंटुलोसाइट कॉम्प्लेक्स के उपचार से इनका विष को दूर किया जाता है।
तो कुछ ये बायोलॉजिकल टर्म थी अपने पास कि इस चैप्टर के अंदर रह रहा था वो पार्ट, वो इस चैप्टर का पार्ट रह रहा था, ठीक है। तो इस चैप्टर के हाँ अभी इस चैप्टर में कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी कमियाँ आ रही हैं, कहीं नोट्स नोट्स लिखने में फ्लो फ्लो में कुछ सारी चीज़ें कमी हुई है। ये देखो यहाँ जो आपने पोटेशियम ट्रिस लगाया है, इसकी जगह ट्रिस नहीं था, इसको आप ट्राई लगाएँ। क्या लगाएँगे आप इसको? ट्रिस की जगह क्या लगाना है आपको? ट्राई लगाना है, ठीक है। ट्रिस नहीं, इसके केस में आपको ट्राई लगाना है। ट्रिस पोटेशियम है, इसकी जगह आपको क्या लगाना है? ट्राई लगाना है, ठीक है। फिर एक बात और ध्यान दो, मैंने फ्लो फ्लो के अंदर आपने भी नहीं पकड़ा, लेकिन कई बच्चों ने ये गलती पकड़ी और मेरे को बताई, मेरे तक सूचना मिली कि जो पिरिडीन है उसको मैंने C six H five N किया है, बिल्कुल गलत जवाब है। ये सी सिक्स नहीं आएगा पिरिडीन के केस में, सी फाइव, ठीक है ना, C five H five N ही आएगा। और पिरिडीन की स्ट्रक्चर भी मैं अगर आपको बताऊँ, पिरिडीन की स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होती है। ये अपन हेट्रोसाइकिल में भी पढ़ेंगे और ये एक हेट्रोसाइकिल कंपाउंड है जिसमें एक नाइट्रोजन हेट्रो कंपाउंड है, तो यहाँ ये नाइट्रोजन का लोन पेयर ही काम आता है, इसलिए इस सर्कल के अंदर पाँच कार्बन, पाँच हाइड्रोजन और एक नाइट्रोजन है, है ना। सो इस बात का भी ध्यान दें आप लोग, ठीक है ना, ये गलती भी ना करें, ठीक है। तो ये गलती भी अपन ने सुधार दी है। एक और नोट मिला था किसी बंदे का, टैलेंटेड बंदे होते हैं जो ऐसी गलतियाँ पकड़ते हैं, ध्यान दो फिर से। ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया था, ये यहाँ से ये ये एग्जाम्पल है, उसके अंदर आपने नोट किया होगा कि मैंने एग्जाम्पल में पीटी लिया है, P T G L Y, और मैंने यहाँ जो इसकी स्ट्रक्चर बनाई जब मैंने कोबाल्ट बना दिया, तो आप क्या करो कि इसको भी पीटी बना दो, यहाँ जो केंद्रीय परमाणु है उसको भी क्या बनाओगे आप, पीटी बनाओगे, ठीक है ना। तो ये कुछ एक छोटी छोटी कुछ कमियाँ रह गई थी, ये भी अपन ने आज सोल्व कर ली है। तो अपना जो ये बन गया है पार्ट, अब तक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड मेरी तरफ से कंप्लीट हो गया है, शायद आपकी तरफ से भी कंप्लीट हो गया होगा। तो सो अब टेस्ट जल्दी से डिसाइड होगा, आप इसको आज देखें, शाम तक प्रॉब्लम बता सकते हैं, सुबह तक प्रॉब्लम बता सकते हैं। और हम इसकी डेट कल के केस में, मंडे के केस में टेस्ट की डेट कंफर्म करेंगे, और इसके केस में ओनली 20 मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन होंगे। टेस्ट एक साथ होगा सबका टाइम डिसाइड करने के बाद, और उसके तुरंत एक घंटे बाद उसका रिप्लाई आपको, मतलब उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। ऐसे नहीं है कि आज मैंने पेपर डाल दिया, दो दिन बाद तक आप आंसर शीट दे रहे हो, नहीं। आपके जो भी ऑप्शन हैं, जैसे टेस्ट देते आए हो उसके अकॉर्डिंग आपके ऑप्शन हैं, वो मेरे को व्हाट्सएप पे भेजोगे आप, ठीक है। आगे बात समझ में? Okay, thank you so much.